Hello guys, welcome back to my channel psychotuber. तो आज गाइस हम बात करने वाले हैं different stages of cognitive development. तो इससे पहले हम Cognitive Development के बारे में बात कर चुके हैं, पियाजेस की थ्योरी के बारे में बात कर चुके हैं, डिफरेंट स्टेप्स के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम उसकी स्टेजेस के बारे में पढ़ेंगे। तो पियाजे ने हमें डिफरेंट Cognitive Development की स्टेजेस बताई हैं, that is sensory motor stage जो कि बर्थ से टू इयर्स तक होती है, pre operational stage two to seven years, concrete operational stage seven to eleven years and formal operational stage eleven to fifteen years. Okay, तो इन्हीं स्टेजेस के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो पियाजे ने क्या बताया है कि इन एजेस के डिफरेंट गोल्स क्या होते हैं। जैसे कि हमने बात की सेंसरी मोटर के बारे में, तो सेंसरी मोटर में हमें ऑब्जेक्ट परमानेंस को सीखना होता है। तो इसका मतलब क्या है ये हम आगे भी बताएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, ऑब्जेक्ट परमानेंस का मतलब है कि जब ऑब्जेक्ट को हम नहीं देख पा रहे, ओके, तब भी वो ऑब्जेक्ट जो है प्रेजेंट रहता है हमारे एनवायरनमेंट में, उसे हम ऑब्जेक्ट परमानेंस का कॉन्सेप्ट बोलते हैं। ये बच्चे जो हैं टू इयर्स तक होते हैं जब तक ये सीख जाते हैं कि मदर अगर उनके सामने नहीं है पर मदर अवेलेबल है। Okay, second is pre operational stage. तो इसमें वो सिंबॉलिक थॉट्स के बारे में सीखते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे कुछ ना कुछ थॉट्स होते हैं, ओके, जो कि एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में हमें स्टोर करने होते हैं, तो उनको ही हम सिंबॉलिक हमारे थॉट्स बोलेंगे, जो हम सिंबल्स के रूप में अपने माइंड के अंदर एब्जॉर्ब करने की कोशिश करते हैं। Third is concrete operational stage, जिसमें हम लॉजिकल थॉट्स लगाते हैं किसी भी चीज़ के कारण, जो भी उस चीज़ हो रही है उसके पीछे क्या कारण है, उसके पीछे का लॉजिक हम जानने की कोशिश करते हैं। Fourth is the formal operational stage, जिसे हम एब्स्ट्रैक्ट थॉट भी बोलते हैं। तो उसके पीछे का क्या मीनिंग है, लॉजिक के पीछे का भी क्या मीनिंग है, हमारे माइंड में हम एब्स्ट्रैक्ट थॉट्स बना पाते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। तो इन्हीं डिफरेंट स्टेजेस के बारे में हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे और डिफरेंट स्टेजेस में कौन-कौन से और भी इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा भी जो गोल्स हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे। तो सेंसरी मोटर स्टेज क्या होती है, सबसे पहले ये हमने आगे भी बात की है कि बर्थ से लेकर टू इयर्स तक होती है। ओके, तो जैसे ही इन्फेंट जो है अपने सेंसेस को यूज़ करना लग जाता है तो वो रिफ्लेक्सेस का यूज़ करता है। ओके, तो उससे वो क्या करेगा, रिफ्लेक्सेस के साथ वो डिफरेंट अपने सेंसरी मोटर स्किल्स को कंबाइन करेगा, जिससे कि वो वर्ड को और इजीली वे से अंडरस्टैंड कर पाएगा। ओके, तो जो अपने वो स्किल्स हैं, मोटर स्किल्स हैं और रिफ्लेक्स एक्शंस जो होते हैं उनको यूज़ करता है। तो कौन-कौन से रिफ्लेक्स एक्शंस आते हैं ये भी आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि हमें काफ़ी बुक्स में नहीं मिलता। डिफरेंट रिफ्लेक्स एक्शंस कौन से हैं और कौन से स्टेज में रिफ्लेक्स एक्शंस आते हैं, बेसिकली ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। डैट इज़ रिफ्लेक्स एक्शंस किस स्टेज में आएंगे, तो हमारी सेंसरी मोटर स्टेज में आएंगे। और किस, कितने रिफ्लेक्सेस होते हैं और कौन से रिफ्लेक्स का क्या मोटिव है वो भी हम इस लेक्चर में भी पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले है रिफ्लेक्स ज़ीरो टू वन मंथ। तो चाइल्ड यहाँ पर क्या करता है, वो इनबोर्न अपने रिफ्लेक्स को यूज़ करता है जो उसको बर्थ में ही, बर्थ से ही मिल जाता है, ठीक है। That is sucking and looking, जो कि बच्चा बचपन से ही सीख गया है। डैट मीन्स उसके ये इनबोर्न रिफ्लेक्सेस हैं। Second is primary circular reaction, that is from one to fourth month, जिसमें वो क्या कर रहा है, चाइल्ड जो है अपने एक्शंस रिपीट करता है, सेम एक्शंस को बार बार रिपीट करता है, जिसे हम क्या बोलेंगे, primary circular reaction. Okay, second is secondary circular reaction. तो फोर टू एट मंथ्स में जो बच्चा है यहाँ पे भी रेपिटेटिव एक्शन तो कर रहा है, पर वो उसका कोई रीज़न है करने का कि उसे इन्वायरमेंट से एक कोई रिस्पॉन्स चाहिए। ओके, रिस्पॉन्स के लिए कर रहा है, जैसे कि वो रो रहा है तो उसे कोई चुप कराने आ गया, ठीक है, वो हंस रहा है तो लोग उसे अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो कोई एक्टिविटी होगी, वो बार बार वो करता है, हम देखते हैं कि वो एक्शन वो रिपीट कर रहा है, डैट मीन्स उसको वो क्या कर रहा है, जो उसको रिस्पॉन्स मिल रहा है वो उसको ट्रिगर कर रहा है कि वो, वो एक्शन इंटेंशनली रिपीट कर रहा है, उसे हम सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शन बोलेंगे। अगर वो बिना किसी रीज़न के नहीं रिपीट कर रहा उसको हम बोलेंगे primary circular reaction. Next is coordination of secondary reactions eight to twelve months. तो इसमें क्या होगा, वो कोऑर्डिनेशन क्रिएट करने की कोशिश करेगा, कोऑर्डिनेट करेगा अपने कॉम्प्लेक्स रिफ्लेक्सेस को। Next is tertiary circular response. तो इसमें क्या करेगा, वो ट्रायल एंड एरर के थ्रू अपने सब स्टेजेस में जो भी सीख रहा है वो ट्रायल एंड एरर के थ्रू सीखेगा। Last is early representation thought. यहाँ पर बच्चा जो है सिंबल्स बनाता है टू रिप्रेजेंट हिज इवेंट्स और ऑब्जेक्ट्स जो कि उसको अपनी सेंसरी मोटर स्टेज में देखने को मिल रहे हैं। तो अगर हम इस स्टेज के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख सकते हैं कि नॉलेज जो है लिमिटेड है बच्चे की, क्योंकि वो अपनी फिजिकल इंटरेक्शन के थ्रू ही सीख पा रहा है। नेक्स्ट इज़ कि जो बच्चा है अपने सेंसेस को यूज़ कर रहा है, सेंसेस को यूज़ करके क्या कर रहा है, वो मूविंग कर रहा है, एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा है अपने इन्वायरमेंट को। दूसरा जो है कि during this stage he uses object permanence, self recognition and imitation का जो है कॉन्सेप्ट वो सीख रहा है। तो इसमें हमने बात की थी कि ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होती है।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस पिक्चर में, तो जो बच्चा है ऑब्जेक्ट परमानेंस का यहाँ पर कॉन्सेप्ट सीख चुका है till the age of eight months. तो अगर उसको वो मदर जो है डायरेक्टली नहीं दिख पा रही, बट उसको पता है कि इस ऑब्जेक्ट के पीछे उसकी मदर छुपी हुई है। अगर वो उसको दिख नहीं रही, इसका मतलब ये नहीं है कि वो अवेलेबल ही नहीं है। तो ऑब्जेक्ट परमानेंस के कॉन्सेप्ट को सीख कर इन्फेंट्स जो हैं उनको सर्च करने की कोशिश करते हैं कि वो यहाँ कहीं है। डैट मीन्स उनकी मेंटल रिप्रेजेंटेशन उनकी जो है अच्छी चल रही है। ओके, इसके साथ ही जो बच्चे हैं फिजिकल डेवलपमेंट भी उनकी हो रही है, साथ साथ इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट भी साथ साथ चल रही है। तो that is our sensory motor stage. तो अब हम सेंसरी मोटर स्टेज को क्विक रिवाइज कर लेते हैं। तो सेंसरी मोटर स्टेज जो है ज़ीरो टू लेकर ट्वेंटी फोर मंथ्स तक हम बोल सकते हैं। इसमें हम डिफरेंट रिफ्लेक्सेस यूज़ करते हैं, ओके, जो कि हम अपने एनवायरनमेंट को स्टडी करने के लिए यूज़ करेंगे। हम six type of reflexes use करेंगे। तो अगर हम बोले कि मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं हमारी सेंसरी मोटर स्टेज के, तो सबसे पहले हम याद रखना है ऑब्जेक्ट परमानेंस का कॉन्सेप्ट सीखते हैं, सेल्फ रियलाइजेशन होती है हमारी, हम अपने आप को रिकॉग्नाइज करना सीखते हैं और उसके साथ ही हमारी फिजिकल डेवलपमेंट होती है।